आज हम लोग अध्यन करेंगे आउकल समीकरण का आउकल समीकरण के अंतरगत मैंने बहुत सारे कोशनों को बता चुका हूँ आज फिर पुना इस आउकल समीकरण पा रहे हैं और आउकल समीकरण के अंतरगत एक कोशन दिया हुआ है दे रहा है कि x 10y dy by dx बराबर sin x plus y plus sin x minus y दिया हुआ है और इस आउकल समीकरण का आपको स्वल्ब करना है ध्यान देना है कैसे करेंगे यहां पे यहां पे अलग अलग भी दिया हुआ है तो पहले इसको स्वल्ब करते हैं कि 10y dy by dx बराबर देखिए इसमें x की वैलू भी है y की वैलू भी है एक बर हल करते हैं sin x plus y से तो क्या होता है sin x cos y plus sin a cos b plus cos a sin b cos x sin y plus इसको भी तोड़ दे रहे हैं यहां पे sin x cos y minus cos x sin y इसे क्या होए है अब यहां पे 10y पुली सकते हैं sin y upon cos y dy by dx बराबर यहां देखिए लिखा है sin x cos y minus cos y तो हो जाएगा two sin x cos y यहां पे जो cos यहां पे सिर्फ y है अब cos y को बटा में कर लिए यहां पे सिर्फ y सिर्फ y तो हो जाएगा आपका sin y बटा में कास आजाएगा cos square y cos square y और यहां हो जाएगा dy by बराबर two sin x dx अब यहां पे दोनों पच्छों का हमें समाकलन करना है समाकलन करेंगे यहां पे यहां मानेंगे कि माना कास य बराबर लिद य कॉसिस इसका उखलनन क्या होता है sign होता है माइनस sign होता है माइनस sign y dy बराबर कितना हो जाएगा dt साइन और पान है टवाई dt हो जाएगा बराबर यहां पर माइनस बाहर कर लिएगा यहां पर टू बाहर कर लिए साइन इसके समाकलन होता है माइनस कॉस है क्या होता है माइनस कॉस एक होता है माइनस माइनस क्या करेंगे हैं यहां पर यह कैसे करना है टी उपर चल जाएगा DT बराबर 2 cos x plus C जोड़ा कर नो हो जाएगा तो माइनस 2 प्लस 1 – 2 प्लस 1 बराबर 2 cos x plus C बराबर 2 cos x c प्लस के आधे – टू प्लस 1 करेंगे तो मानस यहां हो जाएगा यह इंड हो जाएगा ओना अपने कितना होगा ती बराबर तू कोस एक्स प्लस क्या मानिय मैनिस्ष्ण कास वाई बराबर टू कॉस एक स्पलस एक हो जाएगा यह हो गया आउक्त समिक्रन कि इसा एक बर देख लेते हैं तोड़ने के बाद सब्सक्राइब करते हैं कि अब फिप्टीन नबर कोशन से एदम राइट एंसरा हुआ है कि सेक वाई बराबर टू कॉसे प्लस थी ऐसा में कर लिजिएगा इस तरह से क्या करते हैं आपकर समीकरन के प्रसनों को सॉल्व करते हैं कर लिए